हमारा पर्यावरण से अध्याय सात, मानवीय पर्यावरण, बस्तियाँ, परिवहन एवं संचार के अंतर्गत भाग दो में चर्चा करेंगे परिवहन की। गत वीडियो आपने देखा जिसमें हमने चर्चा की थी बस्तियों के बारे में और आज चर्चा कर रहे हैं परिवहन के बारे में। तो कॉपी पेंसिल लेकर हो जाइए तैयार। देखते हैं परिवहन। सबसे पहले परिवहन की परिभाषा क्या है। सामान्य शब्दों में परिवहन आपने कई बार सुना होगा। परिवहन का मतलब होता है ट्रांसपोर्ट, यानी कि एक स्थान से दूसरे स्थान जाने का जो साधन होता है, यानी कि आपको यात्रा करनी है और यात्रा के लिए आप परिवहन के साधनों का इस्तेमाल करते हैं। आदिम समय से अगर हम देखें तो बहुत सारे बदलाव हुए थे और आप जानते हैं किस तरीके से आदिम अवस्था में मानव ने अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए आपने पढ़ा था कि पहिए का आविष्कार किया और पहिए के आविष्कार के साथ ही एक क्रांति का युग शुरू हो गया था। तो देखते हैं, नोट कीजिएगा एक एक चीज को परिभाषा में। परिवहन से तात्पर्य यात्रियों एवं वस्तुओं को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाते हैं। यानी कि परिवहन सामान्य रूप से क्या है, वस्तुएँ, इंसान एक स्थान से दूसरे स्थान ले जाना है। बहुत सारी वस्तुएँ जब पैदावार होने लगी, स्थायी जीवन जीने लगा, बहुत सारा उत्पादन करने लगा, उद्योग धंधे लग गए, अब उसके आधार पर उसे क्या करना था, व्यापार करना था। और व्यापार के लिए उसे एक स्थान से दूसरे स्थान पर भी जाना था, क्योंकि एक व्यापार वो व्यापार भी हुआ करता था जहां मुद्रा का इस्तेमाल नहीं होता। हमने पढ़ा था, वस्तु विनिमय पढ़ा था, बार्टर सिस्टम पढ़ा था कि जिसके तहत खाली वस्तु के बदले वस्तु दी जाती थी। तो मनुष्य की इतनी आवश्यकताएं होती नहीं थी, वह अपने क्षेत्र में ही उन आवश्यकताओं को पूरा कर लेता था। पर धीरे धीरे जैसे विकास होता गया, एक देश विकास से विकासशील देश की तरफ बढ़ता गया और उसमें इसका मुख्य कारण था औद्योगिकरण। और औद्योगिकरण के साथ मतलब जैसे जैसे कल कारखाने लगते गए, बहुत सारा बदलाव होने लगा, मनुष्य की आवश्यकताएं तुरंत पूरी होने लगी। तो उसके लिए उसने एक साधन चुना, वह साधन था तीव्रगामी। अलग-अलग तरीके के साधन थे जिसमें हम पढ़ेंगे, एक स्थल परिवहन होता है, एक जल परिवहन होता है, एक वायु परिवहन होता है और इसी तरीके से पाइपलाइन के माध्यम से भी परिवहन किया जाता है। बहुत सारी ऐसी तरल वस्तुएं होती हैं जिनको सुरक्षा की दृष्टि से पाइपलाइन के माध्यम से, जैसे गैस है, तेल है, ये भी एक परिवहन के साधनों के अंतर्गत आता है। देखिए, किसी भी देश में परिवहन तंत्र की सघनता और आधुनिकता वहां के आर्थिक विकास का सूचक है। ये हमें लिख लेना है कि परिवहन तंत्र कहाँ का मजबूत होगा, जहां का आर्थिक विकास बेहतर होगा।
और जिन इलाकों में विकास ज़्यादा है वहाँ उतना ही परिवहन तंत्र क्या है, सुदृढ़ देखने को मिलेगा, मजबूत देखने को मिलेगा। ये देखिए एक चित्र से प्रदर्शित किया गया है, ये महानगरों का परिवहन तंत्र है। आप देख रहे हैं कितनी सघनता यहाँ देखने को मिल रही है। आगे देखते हैं परिवहन का इतिहास। जिस तरीके से हमने बस्तियों का इतिहास पढ़ा, परिवहन का इतिहास भी एक बड़ा रोचक है। देखते हैं किस तरीके से शुरुआत हुई। आदिम अवस्था में आप देख रहे हैं इंसान ने जब वस्तुएं पैदावार करने लगा, खेती करने लगा, एक स्थान से दूसरे स्थान जाने लगा, बोझा बढ़ने लगा, तो उसने अपने बुद्धि विवेक से पहिए का आविष्कार किया, जिसकी मैंने बात की थी आप लोगों से। ये देखिए आदि मानव ने किस तरीके से पहिए का आविष्कार किया, पत्थर को तराशा और किस तरीके से पहिए को उसने इस्तेमाल किया। और ये पहिया ही बदलते बदलते जैसे जैसे पहिया घूमा, बहुत सारे विकास के चरम पूरे होते गए और आज हम आधुनिकता की दौड़ में खड़े हैं। देखिए प्राचीन समय में लोग पैदल चलते थे, आप जानते हैं ये चीज। अपने सामान को ढोने के लिए पशुओं का उपयोग करते थे, परंतु पहिए की खोज के उपरांत परिवहन क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण क्रांति आ गई और परिवहन के विभिन्न साधनों का क्या हुआ, विकास हुआ। आगे विश्व में परिवहन यात्रा का एक बदलता स्वरूप अलग-अलग तरीके से, ऐसा ही नहीं है जहां हम देखेंगे कि ग्रामीण क्षेत्रों में पशुओं का इस्तेमाल हो रहा है, धीरे-धीरे परिवहन के साधन एक ऊंट गाड़ी हो सकती है, बैलगाड़ी हो सकती है, खच्चर का प्रयोग किया जाता है पहाड़ी इलाकों में। और किस तरीके से आप आज के समय में देखेंगे तो तीव्रगामी ध्वनि की रफ्तार से चलने वाली परिवहन के साधन विकसित हो गए हैं। मेट्रो रेल है और बहुत तेज नैनो रेल है, जैसे मेट्रो रेल है, और ये सब विकसित हो गए हैं जो परिवहन के क्रांति लाने में जिनका महत्वपूर्ण योगदान है। लिखिए, भारत के ग्रामीण क्षेत्रों में सामान्यतः गधे, खच्चर, बैल एवं ऊंट का उपयोग किया जाता है। ये भारत की स्थिति है। दक्षिणी अफ्रीका के एंडीज पर्वत के क्षेत्र, बात करेंगे दक्षिणी अफ्रीका में हमने जहां घास के मैदानों में चर्चा की थी, पंपास की चर्चा की थी, लानोस की चर्चा की थी और कंपोस की चर्चा की थी, ब्राजील में, अर्जेंटीना में, वेनेजुएला का अध्ययन किया था। तो उसी के पास चिली की तरफ है एंडीज पर्वत श्रृंखला, जो विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखलाओं में उसका नाम आता है। ऊंची नहीं है, विश्व की सबसे लंबी है। तो वहां एंडीज के क्षेत्रों में लामा का उपयोग होता है। लामा जैसे याक होता है, उसी की तरह एक पशु होता है लामा, जो कि जैसे हमारे यहाँ ऊँट का प्रयोग होता है, खच्चर का प्रयोग होता है, गधे का प्रयोग होता है, वैसे वहाँ लामा का उपयोग किया जाता है स्थानांतरित वस्तुओं को ले जाने में। जैसे तिब्बत में याक का उपयोग होता है, तिब्बत में याक का। प्रारंभ में अन्य देशों से व्यापारियों को भारत पहुँचने में अनेक महीने लग जाते थे। आप जानते हैं भारत की खोज इतिहास में आपने पढ़ी है, वास्को डिगामा ने की। तो वास्को डिगामा जो था 1498 को पुर्तगाल से चला था, पुर्तगाल से ये चला था और किस तरीके से ये अफ्रीका के चक्कर लगाते लगाते कहाँ पहुंचा? भारत के कालीकट पहुंचा। तो यहाँ पर ये पुर्तगाल है और पुर्तगाल से ये चला, आशा अंतरीप के चक्कर लगाए, मेडागास्कर पहुंचा, मेडागास्कर से चलता हुआ अरब सागर में कहाँ पहुंचा था? कालीकट पहुंचा था। जो कालीकट आज वर्तमान में क्वाजीकोड के नाम से जाना जाता है, केरल में है। तो आप ये तात्पर्य यहाँ पर यह है कि किस तरीके से एक लंबी यात्रा करनी पड़ती थी और लंबी यात्रा का जो माध्यम है वो क्या है? जल मार्ग से था। और कई महीने कई साल गुजर जाते थे। तो कहीं ना कहीं इंसान ने इन परिवहन के साधनों में बदलाव करने की जरूरत महसूस की। वे समुद्री मार्ग से या थलीय मार्ग से आते थे। हवाई यात्रा ने परिवहन को द्रुत बना दिया, मतलब बहुत स्पीडी हो गया। जहां एरोप्लेन्स आ गए, एयर ट्रांसपोर्टेशन जब से आया है एक क्रांति हो गई है। अब ये देखिए, जहां कई वर्ष लगते थे, महीने लगते थे, दिन लगते थे, आज कुछ घंटों में हम एक स्थान से विश्व के किसी भी स्थान पर जा सकते हैं। किसके माध्यम से? हवाई यात्रा के माध्यम से। तो एक रूप आपने बदलता स्वरूप देखा, ग्रामीण क्षेत्रों में जानवरों से देखा, जानवरों के बाद स्थल मार्ग में देखा, थल मार्ग पे देखा, जल मार्ग पे देखा और लास्ट में हम एक वायु मार्ग में देख रहे हैं। ये बदलता ही तो स्वरूप है जिसके बारे में हमने अभी पढ़ा। आगे देखते हैं, ये है परिवहन के प्रमुख साधन। जो भी हमने अभी पढ़ा उसी को, उसी के आधार पर हमने इसको चार भागों में विभाजित कर दिया है। आप ये देखिए, सड़क मार्ग से, रेल मार्ग से, जल मार्ग से, वायु मार्ग से क्या होता है? परिवहन होता है। थल मार्ग आप जानते हैं, काम में लेते हैं उसको। रेल मार्ग भी आपने सुना होगा। जल मार्ग से आपका नाता हो सकता है कम पड़ा हो, पर उसके बारे में आपको रोचक जानकारियां देंगे। और वायु मार्ग से भी आपने वायुयानों को देखा होगा। वो तो एकाएक ऐसा होता है कि आपने दिन में एक दो बार वायुयान आपको दिखाई देते हैं, वो भी बड़े रोचक लगते हैं। तो इन सब के बारे में बारीकी से अध्ययन करते हैं। सबसे पहले सड़क मार्ग। सड़क परिवहन जो है ये कम दूरी पर आपको जाना है। खास की इसकी विशेषता ये है कि आपको ये डोर टू डोर फैसिलिटी देता है, यानी कि दरवाजे से दरवाजे तक। गाड़ी रुकी, आपके दरवाजे पर दस्तक दी और आपका सामान पकड़ा दिया। ये सुविधा आपको कहाँ मिलेगी? सड़क परिवहन पे मिल सकती है। आप बस से यात्रा कर रहे हैं और आपका घर के पास से बस गुजर रही है, आपने बस कंडक्टर को बोला मेरा घर आ गया है, रोक दीजिए। तो देखिए ये सुविधा है किसकी? सड़क परिवहन की। लिखिए इसमें, कम दूरी यातायात के सबसे अधिक उपयोगी किए जाने वाले मार्गों में क्या आता है? सड़क मार्ग। यानी कि जब आपको क्या करना है, कम दूरी करनी है और सस्ता भी है, ऐसा नहीं है महंगा है, एक कम दूरी है, सस्ता भी है, तो आप किसको चूज करेंगे, किसको सेलेक्ट करेंगे? आप सड़क मार्ग को चयन करेंगे। सड़कें अलग-अलग हो सकती हैं, सड़कें कच्ची हो सकती हैं, पक्की हो सकती हैं। आप जानते हैं शहरों में अधिकतर सड़कें पक्की होती हैं और ग्रामीण क्षेत्रों में अलग-अलग। अब तो अधिकतर जगह पर आपको पक्की ही सड़कें देखने को मिलेंगी, बहुत कम कच्ची सड़कें रह गई हैं। मैदानी क्षेत्रों में सड़कों का घना जाल बिछा होता है। हमने बात की थी कि जो मैदानी स्थल हैं वो हर चीज़ के लिए उपयुक्त है, वहाँ जनसंख्या निवास करना पसंद करती है, खेती करना पसंद करती है और परिवहन के साधन का जाल भी बड़ा सघन बिछा हुआ रहता है। ये कुछ खास बातें हैं मैदानी क्षेत्रों की। इसकी तुलना में अगर हम मैदानी क्षेत्रों की तुलना करें हिमालय के क्षेत्रों से, तो हिमालय पर्वत पर मनाली लेह राजमार्ग विश्व में सबसे ऊंचे सड़क मार्गों में से एक है। अभी कुछ समय पहले ही प्रधानमंत्री महोदय ने उद्घाटन किया था मनाली से लेह मार्ग का, सुरंग का किया था, जो कि काफ़ी लंबी सुरंग है और बड़ी प्रसिद्ध सुरंग है। आगे देखिए, भूमिगत सड़कों को भूमिगत मार्ग सबवे। कई जगह आपको उदाहरण दूं, जयपुर में अगर आप चांदपोल से बड़ी चौपड़ या छोटी चौपड़ तक की यात्रा करेंगे तो वो भूमिगत है। इसी तरीके से उदाहरण प्राचीनतम अगर लेते हैं तो मेट्रो का उदाहरण में आएगा कलकत्ता मेट्रो 1975 में प्रारंभ हो गई थी और वह भी भूमिगत मेट्रो का एक अच्छा उदाहरण प्रस्तुत करती है और अब तो आप जयपुर में भी इसको देख रहे हैं। तो एक सबवे बनाए जाते हैं जो भूमिगत मार्ग होते हैं ज़मीन के नीचे से। अब आप ये देखिए, आपको पता ही नहीं चल रहा है, ऊपर बाजार है, सब है और आप आसानी से कहीं रुके नहीं और तीव्रतम तरीके से पहुंच गए। दिल्ली में शाहदरा से आप दूर यमुना पार तक चले जाइए 40 मिनट में और सड़क मार्ग से जाएंगे वहीं आपको 4 घंटे लग जाते हैं। तो ये एक अंतर देखने को मिलता है। फ्लाईओवर, फ्लाईओवर भी आपने देखा है, सड़कों के ऊपर का एक जाल होता है, किस तरीके से नीचे रेल मार्ग है, एक सड़क चल रही है और ऊपर मेट्रो चल रही है, मेट्रो के ऊपर से भी एक सड़क मार्ग जा रहा है। तो ऐसे क्या होते हैं, फ्लाईओवर होते हैं जो तुरंत आपको जोड़ देते हैं, क्योंकि ट्रैफिक से समाधान देते हैं, ट्रैफिक जाम जो हो जाता है उसे निजात दिलाने में मदद करते हैं। ये फ्लाईओवर उत्थित संरचनाओं के ऊपर बनाए जाते हैं। आगे देखते हैं रेल परिवहन। सड़क परिवहन के उपरांत एक और बहुत अच्छा साधन है रेल परिवहन है। अठारह में भारत में रेल सेवा आ गई थी, जो थाने में शुरू की गई थी, मुंबई में शुरू की गई थी और अंग्रेजों के काल में थी ये। तो रेल मार्ग के द्वारा तीव्रता से कम खर्च में लोगों का आवागमन एवं भारी सामान को ढोने का कार्य किया जाता है। आपने देखिए, एशिया में सबसे बड़ा रेल मार्ग है भारत का, है ना ताजुब की बात। और कितने लाखों लोगों को रेल एक दिन में एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाती है। बड़ा सस्ता सुगम साधन होता है, स्थान बहुत होता है, परेशान नहीं होते, लंबी यात्राएं कर सकते हैं आराम से, कई सुविधाएं होती हैं। आपको जम्मू कश्मीर से कन्याकुमारी जाना है, आप आराम से रेल में इस्तेमाल कीजिए। जम्मू तवी है, एक्सप्रेस है, कई ऐसी गाड़ियां हैं जो लंबी दूरी की यात्रा करती हैं और उसमें बहुत सारी सुविधाएं देखने को मिलती हैं। तो इसका भी एक क्रम चला, ऐसा नहीं है कि जहां मैं अठारह सौ चौवन की बात कर रहा हूं, शुरुआत हुई, रेल की शुरुआत होती है। तो आप ये देखें, वाष्प के इंजन, उस समय भाप के इंजन चले थे। जेम्स वॉट ने भाप के इंजन का आविष्कार किया था। एवं औद्योगिक क्रांति ने रेल परिवहन के तीव्र विकास में सहायता प्रदान की। तो रेल के अलग-अलग आपने देखा है रेलवे लाइनें होती हैं जिसमें अलग-अलग उसकी पटरियां होती हैं। जो पटरी होती है, पटरी जिसको गेज कहते हैं, ये पटरियां भी अलग-अलग होती हैं। एक मीटर गेज होती है, एक नैरो गेज होती है और एक क्या होती है, ब्रॉड गेज होती है, B R O A D, broad gauge होती है। तो ये अलग-अलग रेल की पटरियों का हिसाब किताब है कि किस तरीके से। अब आपको देखें तो अधिकतर जगह पर ब्रॉड गेज नजर आती है। जो ब्रॉड गेज होती है, ब्रॉड गेज, गेज का मतलब होता है पटरी के बीच का नाप। ये जो नाप है ये गेज कहलाता है। तो मीटर मतलब एक मीटर का होगा, नैरो मतलब वो आधा मीटर के आसपास का हो सकता है, पॉइंट फाइव के आसपास का, पॉइंट फाइव। और जहां पर ब्रॉड गेज है वो 1.6 मीटर तक की उसके बीच की चौड़ाई होती है। तो अधिकतर आपने देखा है कि आपके गांव के वहां से या शहरों में आपने नज़र दौड़ाई होगी, इस तरीके देखा होगा पटरियों का बदलाव भी हुआ था। जहां छोटी पटरियां थी वहां बड़ी पटरी लगाई गई। और विशेष रूप से अब आपको ये जो नैरो गेज है ये आपको सिर्फ पर्वतीय इलाकों में ही देखने को मिलती है।
शिमला चले जाइए, दार्जिलिंग चले जाइए, वहाँ इस तरीके के नैरो गेज देखने को मिलेंगे। बाकी अधिकतर स्थानों पर ब्रॉड गेज की पटरियाँ होगी, क्योंकि ब्रॉड गेज से रफ्तार बढ़ जाती है रेल परिवहन की। इसी के साथ जहाँ भाप के इंजन से आगे बदलाव होता है, डीजल के इंजन आ गए हैं और डीजल के इंजन के बाद बिजली के इंजन आ गए हैं। तो ये एक बदलता स्वरूप है। डीजल एवं विद्युत इंजनों ने व्यापक रूप से वाष्प के इंजन का स्थान ले लिया। सुपरफास्ट रेलगाड़ियों से परिवहन की गति में और तीव्रता आ गई। तो ये परिवहन के कुछ फायदे हैं। आप ये देख रहे हैं सड़क की तुलना में परिवहन का भी अपना, जो रेल परिवहन का अपना एक योगदान है। आगे देखते हैं, मैदानी भागों में रेल मार्गों का जाल व्यापक रूप से है। ये बात मैं कई बार कर चुका हूँ कि सड़क परिवहन है, रेल परिवहन है, मैदानी भागों में आपको पहाड़ी इलाके हैं, मरुस्थलीय इलाके हैं, तटीय इलाके हैं, वहाँ से ज़्यादा सघन ही देखने को मिलेगा। उन्नत प्रौद्योगिकी कौशल से दुर्गम पहाड़ी क्षेत्रों में भी रेल मार्ग बनाना संभव हो गया है। पहाड़ियों में भी हम पहुँच गए हैं। असम है, दूर दराज के पूर्वांचल के इलाकों में भी अब रेल मार्ग उपलब्ध हो चुका है। ये इसका योगदान किसका है? प्रमुख योगदान है भारतीय रेलवे का। ये देखिए इंडियन रेलवे है, जो आपको कई बार मौका मिला होगा रेल से यात्रा करने का। का जाल भली भांति विकसित है और आप इसको नोट कर लें कि ये एशिया का सबसे बड़ा रेल परिवहन जो जाल है उसकी सघनता एशिया में नंबर वन है। आगे देखते हैं जल परिवहन। जल परिवहन ऐसा परिवहन है बच्चों, सबसे सस्ता, सस्ते सुगम, यानी कि आपको चिंता नहीं है समय की और भारी माल को, कच्चे माल को एक स्थान से दूसरे स्थान पहुंचाना है। सस्ता इसलिए है कि खर्चा किसका लगता है, सिर्फ जहाज का बनाने का खर्चा लगता है, नाव का खर्चा लगता है, स्टीमर का खर्चा लगेगा, उसमें तेल डालने का खर्चा लगेगा, पर मेंटेनेंस का नहीं है यहाँ पर, क्योंकि जल जो परिवहन के साधन है वो कहाँ चलते हैं, जल पर चलते हैं। जल प्रकृति ने हमने अथाह महासागरों में जल हमने पढ़ा था, कितना जल है आप जानते हैं, 71% जल विद्यमान है। आगे देखते हैं, प्रारंभिक समय में परिवहन के लिए जल मार्ग का उपयोग किया जाता है। पुराने समय से, अभी मैंने 1498 की बात की थी, जैसे वास्को डी गामा भारत आया, किस तरीके से क्या साधन चुना, सड़क मार्ग नहीं चुना, वायु नहीं चुना, रेल नहीं चुना, क्या चुना उसने, क्योंकि उस समय ये सबसे प्राचीनतम था, ये उस समय विकसित हो चुका था। आप ये मानिए, पहिए का आविष्कार करने से पहले भी लकड़ी के लट्ठे पानी में डालकर, आज भी पूर्वांचल के इलाकों में आप चले जाइए, नदी में बड़े-बड़े लकड़ी के लट्ठे छोड़ दिए जाते हैं और तैरते हुए दूसरे स्थान तक पहुँच जाते हैं। है ना कितना फायदा जल परिवहन का।
अधिक दूरी में भारी एवं बड़े आकार वाले सामानों को ढोने के लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है? जल मार्गों का। यानी कि आप अगर तुलनात्मक रूप से आपसे कभी सवाल किया जाए कि सबसे सस्ता और भारी सामान को लेने जाने में सबसे मज़ेदार साधन, प्रमुख साधन कौन सा है, तो आपका उत्तर होगा जल परिवहन। क्लियर? अगला, ये मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, अलग-अलग तरीके से इसको बांट दिया गया है। कुछ नदियों में है, कुछ महासागरों में है, उसके आधार पर इसको नाम दे दिया गया है। एक अंतर्देशीय जलमार्ग होते हैं जो देश के अंदर, विद इन ए कंट्री होते हैं, देश के अंदर हैं। जैसे आपको पश्चिम बंगाल से इलाहाबाद जाना है तो एक आप उसको चयन कर सकते हैं, आपको कलकत्ता से उड़ीसा तक जाना है, भुवनेश्वर तक जाना है, एक चयन कर सकते हैं किसका, अंतर्देशीय जलमार्गों का। और मैं आपको जानकारी दे दूं कि भारत में अब नेशनल वाटरवेज, जो नेशनल वाटरवेज हैं वो एक से कितने हैं, छः तक हैं। नेशनल वाटरवेज मतलब अंतर्देशीय जलमार्गों की संख्या, जैसे नेशनल हाईवेज होते हैं वैसे वाटरवेज भी होते हैं। जो अंतर्देशीय जलमार्ग हैं वो भारत में कितने हैं, छः हैं। एक नंबर सबसे बड़ा है, छः नंबर सबसे छोटा है। इसी तरीके से समुद्री जलमार्गों की भी हम चर्चा करेंगे, जो समुद्र में अलग-अलग आप जानते हैं, महासागर है, प्रशांत महासागर है, अंध महासागर है और हिंद महासागर है, और अब तो आर्कटिक महासागर पर भी परिवहन प्रारंभ हो चुका है। आपको जानकारी दे दूं कि जो अंध महासागर है, अटलांटिक ओशन कहते हैं, वो विश्व का सबसे सघनतम जल परिवहन वहां से होता है। कहां से? अंध महासागर से। आगे देखते हैं, नाव्य नदियों एवं झीलों का उपयोग अंतर्देशीय जलमार्गों के लिए किया जाता है। यानी कि छोटे हैं नावों का इस्तेमाल, स्टीमर्स का इस्तेमाल, क्योंकि दूरी कम है, ज़्यादा दूरी पर नहीं जाना है, पर इस्तेमाल एक देश के भीतर ही हो रहा है। उदाहरण के लिए गंगा ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र है, उत्तरी अमेरिका में ग्रेट लेक्स है, अफ्रीका में नील नदी है, मिस्र की नील नदी बड़ी प्रसिद्ध है और विश्व की सबसे लंबी नदियों में नाम आता है नील नदी का। ये देखिए inland waterways authority of India, उसी का चिन्ह दिखाया गया है, पोर्ट का नाम है गंगा। ठीक है, आगे देखते हैं, समुद्री एवं महासागरीय मार्गों का उपयोग सामान्यतः व्यापारिक माल एवं सामान को एक देश से दूसरे देश में पहुंचाने के लिए करते हैं। मतलब अंतर्देशीय में विद इन ए देश, एक देश के अंदर, बाहर नहीं जा रहा है। और समुद्री मार्गों का इस्तेमाल अलग अलग देश से, न्यूयॉर्क से मुंबई, मुंबई से फ्रैंकफर्ट, अलग अलग स्थानों पर जा रहा है। इसी तरीके से अलग अलग जितने बंदरगाह इसके लिए बना दिए गए हैं, पोर्ट्स बना दिए गए हैं, जिन्हें पतन कहा जाता है। पतन वो इस क्षेत्र स्थान होते हैं जहां पर जहाज आकर रुकता है, अपना माल को लादेगा, उतारेगा, इस तरीके के बंदरगाह होते हैं। उन पे भी हम चर्चा करेंगे। ये देखिए एक बंदरगाह, एक पतन का आपको दिखाया गया है चित्र, जिसमें आप देख रहे हैं बड़ा जहाज होता है, वो किस तरीके से अपने माल की ढुलाई करता है, लाता है, ले जाता है, कुछ समय रुकते हैं वहां पर और फिर लंबी यात्रा पर चल पड़ता है। ये मार्ग पतनों से जुड़े होते हैं। विश्व के कुछ महत्वपूर्ण पतन हैं। कौन-कौन से विश्व के महत्वपूर्ण हैं? एशिया में सिंगापुर एवं मुंबई है, उत्तरी अमेरिका में न्यूयॉर्क, लॉस एंजलिस है, दक्षिणी अमेरिका में रियो डी जेनेरियो है, अफ्रीका में डरबन है, केपटाउन है, ऑस्ट्रेलिया में सिडनी और यूरोप में लंदन। ये क्या है? ये महत्वपूर्ण पतन है, यानी कि पोर्ट्स कहते हैं इनको। पोर्ट्स हैं या फिर छोटे होते हैं हार्बर, जहां पर जहाज रुका करता है। ये देखिए, ये एक आपको पोर्ट का उदाहरण, पतन का उदाहरण आप देख रहे हैं। पहले भी हमने देखा, पिछले वीडियो में भी देखा किस तरीके से बड़े जहाजों को माल की ढुलाई हो रही है। और ये देखिए कई सारे यहाँ पर जहाज खड़े हैं और किस तरीके से ये लंबी यात्राओं पे निकलते हैं। आगे देखते हैं वायु परिवहन। तो ये एक बदलाव हमने देखा कि जो वायु परिवहन है, जिसको हम दूरगामी और सबसे तेज गति से चलने वाले परिवहन साधनों में जानते हैं, उसी के बारे में पढ़ रहे हैं। नोट कीजिए, शुरुआत होती है 20वीं सदी से। आरंभ में विकसित यह परिवहन का सबसे तीव्र मार्ग का साधन है, बहुत तेज गति से चलता है। ईंधन की लागत अधिक होती है, इसलिए ये क्या है, महंगा होता है। आपको मैं बता दूं, हवाई जहाज में केरोसिन डलता है, जो प्यूरिफाइड लिक्विड केरोसिन होता है वो इस्तेमाल में काम में लिया जाता है और बहुत रिफाइन होता है। जो केरोसिन ये नहीं है जो डिबरी में डलता है वो नहीं है, एक प्योर केरोसिन होता है जो बहुत फर्स्ट लेयर होती है तेल की, छान कर बहुत तैयार किया जाता है, जो ईंधन के रूप में काम में आता है और इसलिए बहुत महंगा होता है। और आप ये देखिए, लंबी दूरी को तुरंत मिनटों में पूरा कर देता है, ये इसकी खास बात है। वायु यातायात खराब मौसम जैसे कोहरे एवं तूफान से कुप्रभावित होता है। यह यातायात का अकेला साधन है जो सर्वाधिक दुर्गम एवं दुर्गम स्थानों पर हमें पहुंचा सकता है। आपको पहाड़ी इलाकों में आपको याद होगा, गंगोत्री में जब अलकनंदा यहाँ पर बाढ़ आ गई थी उत्तराखंड में, तो उस समय ऐसे दुर्गम स्थानों पर निकालने के लिए हमने इस्तेमाल में लिए थे हेलीकॉप्टर। ऐसे लोगों को बाढ़ग्रस्त क्षेत्रों में भोजन पहुंचाने के लिए किसका इस्तेमाल होता है? ऐसे ही दुर्गगामी स्तर हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल होता है, वायुयानों का इस्तेमाल होता है, क्योंकि तीव्रता से वहाँ पर सब बाढ़ आती है तो रेल ख़त्म, सड़क मार्ग ख़त्म, तो बचता क्या है? सिर्फ वायु मार्ग, जिससे लोगों को उनकी आवश्यकताएं पूरी की जाती है या उन्हें मुहैया करवाई जाती है। विशेष रूप से जहां सड़क एवं रेल मार्ग नहीं होते हैं, हेलीकॉप्टर का मैं अभी जिक्र कर रहा था, जो अगम्य स्थानों जहां नहीं जा सकते, मतलब चौदह हजार फीट की ऊंचाई तक भी हेलीकॉप्टर जा सकता है। एवं संकटकालीन स्थितियों में लोगों को बचाने, भोजन, जल, कपड़े, दवाएं बांटने के लिए ये उपयोग में लिए जाते हैं। ये एक हेलीकॉप्टर का चित्र आप देख रहे हैं, छोटा हेलीकॉप्टर है, दो लोग इसमें बैठते हैं और किस तरीके से ये ऊंचाई पर जाकर भी लोगों को सामान मुहैया करवाता है, जो उनकी आवश्यक चीज़ें हैं। क्या-क्या पड़ी, भोजन है, जल है, कपड़े हैं, दवाइयाँ हैं, उसका वितरण करता है। और कुछ महत्वपूर्ण हवाई पतन होते हैं, जैसे जिन्हें एरोड्रम्स कहा जाता है, एयरपोर्ट्स होते हैं जहां पर जहाज आकर रुकते हैं। दिल्ली एयरपोर्ट है, मुंबई है, न्यूयॉर्क लंदन है, पेरिस है, फ्रैंकफर्ट है, काहिरा है, मिस्र में काहिरा है। आगे देखते हैं, ये विश्व के प्रमुख हवाई एवं समुद्री पतन हैं, इन पे भी एक नज़र डाल लेते हैं। जो भी हमने यहाँ पढ़ा उसको मानचित्र में भी प्रदर्शित किया गया है। सबसे पहले आप ये देखेंगे लाल रंग से जो प्रदर्शित किए जा रहे हैं, लाल रंग से जो प्रदर्शित है वो वायु मार्ग दिखा रहा है आपको। रेड कलर से जो दिखा रहा है, आप ये मान लीजिए मुंबई है, आप मुंबई से यात्रा कर रहे हैं, मुंबई से आप चलेंगे लाल मार्ग, तो लाल मार्ग किसको दिखा रहा है? वायुयान को। मुंबई से आपकी यात्रा है मॉरिशियस, मॉरिशियस से जोहान्सबर्ग, जोहान्सबर्ग से रियो डी जेनेरियो, ठीक है, रियो डी जेनेरियो से फिर आप पहुंच गए पेरिस या लंदन पहुंच गए, यहां से आप वापस बोस्टन आ गए, वहां से न्यूयॉर्क, ठीक है। तो ये इस तरीके से बहुत बड़े देशों में आप ये देख रहे हैं कि महाद्वीप के महाद्वीप ही बदल गए। आप एशिया महाद्वीप से आपने यात्रा की शुरू, आप अफ्रीका में चले गए, अफ्रीका से आप दक्षिणी अमेरिका में चले गए, दक्षिणी अमेरिका से आप उत्तरी अमेरिका में चले गए, उत्तरी अमेरिका से आप यूरोप में चले गए। तो ये सब किसके कारण तुरंत घंटों में ये पूरा हो जाता है, किसके परिणाम स्वरूप? वायु परिवहन के स्वरूप, यानी कि ये सबसे तीव्रतम है। और माल की ढुलाई करनी है सबसे सस्ता, तो हमने जिक्र किया था जल परिवहन का। जलमार्ग देखिए, ये जलमार्ग हैं जो डॉटेड लाइन से दिखाए गए हैं, आप बिंदी देख रहे हैं, इनसे दिखाए गए हैं। तो ये कहाँ मिलेंगे? तट के समीप ही तो मिलेंगे पोर्ट्स, जो बंदरगाह है। तो मुंबई भी एक बंदरगाह है, वहां से आप यात्रा करेंगे। अदन की यात्रा है, अदन से आप लाल सागर, ये लाल सागर है, लाल सागर में चले जाइए। यहाँ से आप स्वेज नहर से होते हुए, ये भूमध्य सागर है, भूमध्य सागर से जिब्राल्टर है, लिस्बन पुर्तगाल है, वहाँ से कराकास होते हुए आप बरमूडा एक है, यहाँ से भी आप मियामी तट है, न्यू ऑरलियंस है, यानी कि किसी भी तटीय भाग तक पहुंचा जा सकता है। किसके माध्यम से? जलीय मार्ग के माध्यम से। बड़ा सस्ता है। तो मैं आपको जिक्र जो स्टार्टिंग में कर रहा था, ये पुर्तगाल है और पुर्तगाल से वास्को डी गामा ये यात्रा ऐसे पूरा चक्कर लगाया अफ्रीका का। यहाँ केप टाउन पहुंचा, यहाँ से आसा अंतरिप कहते हैं, कैप ऑफ गुड होप, फिर मेडागास्कर, ये मेडागास्कर है, मेडागास्कर से फिर वो कहाँ पहुंचा, कालीकट पहुंचा। तो ये पूरी एक लंबी यात्रा उसने की, तो कितना समय उसको लगा था। और बाद में जब ये जो जगह है यहाँ पर 1869 में आप पढ़ेंगे स्वेज नहर का आविष्कार हुआ। स्वेज नहर, स्वेज कैनाल विश्व की व्यस्ततम नहरों में इसका नाम आता है स्वेज नहर, जो भूमध्य सागर और लाल सागर को जोड़ती है। और इसकी शुरुआत होने के साथ ही यहाँ से ना जाकर इस स्थान से जाकर लाल सागर में जाकर अरब सागर और भारत, देखो कितनी यात्रा छोटी हो गई। तो ये मनुष्य की बुद्धिमत्ता के स्वरूप ही तो संपन्न हो सका, ये सारे बदलाव उसी ने तो किए हैं अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए। आगे देखते हैं, ये है ट्रांस साइबेरियन रेलवे मार्ग। विश्व का सबसे लंबा रेलवे मार्गों में इसका नाम आता है ट्रांस साइबेरियन। जैसे ट्रांस मतलब ये पूरा एक भाग को क्या कर रहा है, बांट रहा है। क्या है, साइबेरिया देखेंगे तो साइबेरिया कहाँ है, रूस में है। आप ये देखेंगे ये जो इलाका है ये है Saint Petersburg. Saint Petersburg station से यात्रा शुरू कीजिए और आप आखिरी किनारे प्रशांत महासागर के यहाँ पहुंच जाएंगे। ये इलाका है व्लादिवोस्टक, यानी कि सेंट पीटर्सबर्ग से व्लादिवोस्टक, सेंट पीटर्सबर्ग यूरोप में, व्लादिवोस्टक आ गया एशिया में प्रशांत महासागर के पास। तो इतनी लंबी यात्रा जो नौ हजार दो सौ अट्ठासी, nine two double eight kilometre इसकी लंबाई है, मील में पाँच हजार सात सौ बहत्तर मील सबसे लंबा रेलवे मार्गों में इसका नाम आता है। मैं दिन बता देता हूं, पूरी यात्रा करने में बारह दिन का समय लगता है। कितने दिन का? बारह दिन का, ट्वेल्व डेज लगते हैं इस यात्रा को पूरा करने में। और अलग-अलग समय भी बदलते रहते हैं, उसके बारे में भी आगे वीडियो में हम चर्चा करेंगे क्यों समय बदलते हैं। तो आपने इसको नोट कीजिए करिएगा। ट्रांस साइबेरियन रेलवे मार्ग विश्व में सबसे लंबा रेलवे मार्ग है जो पश्चिमी रूस में सेंट पीटर्सबर्ग, प्रशांत महासागर के तट पर स्थित व्लादिवोस्टक तक जाता है और इसकी लंबाई को नोट कर लीजिएगा। आगे देखते हैं, कुछ सवाल हैं, क्या आप जानते हैं जो आपकी पुस्तक में दिए गए हैं, जाते जाते उन पे भी नजर डाल लेते हैं। देखिए, भारत में अनेक राष्ट्रीय एवं राज्य राजमार्ग हैं, जो नेशनल हाईवेज की मैंने बात की थी। भारत में एक्सप्रेस वे हैं, बहुत तेज चलने वाले होते हैं, उन्हें एक्सप्रेस वे कहा जाता है।
उन्हीं में है स्वर्णिम चतुर्भुज, जिसे गोल्डन क्वाड्रेंगल कहते हैं। एक क्वाड्रेंगल बना हुआ है, कैसा है? चतुर्भुज इस तरीके से है, आप ये देखें ऐसे बना हुआ है, यानी कि चार मुख्य बिंदुओं को जोड़ रहा है जो महानगर थे और महानगर अब वृहत महानगर बन गए हैं, मेगापॉलिटन सिटीज बन गए हैं। जैसे दिल्ली है, दिल्ली के बाद यहाँ मुंबई है आपके, इस तरीके से यहाँ पर कोलकाता है और लास्ट में क्या है, चेन्नई है। तो इनको जोड़ने के लिए जो स्थल मार्ग बनाया गया उसका नाम है स्वर्णिम चतुर्भुज महामार्ग। दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता को जोड़ता है। इसकी लंबाई नोट कर लीजिए, 5846 किलोमीटर इसकी लंबाई है। ये मानचित्र में भी आप देख सकते हैं किस तरीके से प्रदर्शित किया है। ये वही बिंदु दिखाए गए हैं सारे के सारे, आप देख सकते हैं। ये वो पॉइंट्स हैं, ये कोलकाता है, यहाँ पर आपका दिल्ली है, ये आपके मुंबई है और नीचे चेन्नई है। तो ये जो एक आप ये देख रहे हैं, ये चतुर्भुज बन रहा है, इसी को गोल्डन क्वाड्रिलेटरल कहते हैं या क्वाड्रेंगल कहते हैं। आगे देखते हैं, जानिंग से लहासा। जानिंग कहाँ पर है? चीन में स्थित है। लहासा तिब्बत में स्थित है और वहां पर उनके बीच में चलने वाली रेलगाड़ी समुद्र तल से 4000 मीटर, बहुत ऊंचाई हो गई है, 4 किलोमीटर है की ऊंचाई पर चलती हैं, जिसका सबसे ऊंचा बिंदु समुद्र तल से 5072 मीटर यानी कि 5 किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थित है। है ना कितना रोचक। वहां पर भी रेल सेवा उपलब्ध है। ये देखिए, ये उसका चित्र है, रेल सेवा। ये जो ऊंचाई है ये 5072 मीटर के इसका टॉप मोस्ट पॉइंट है, वहां पर भी रेल सेवा उपलब्ध है। जगह कौन सी थी? जीनिंग से लहासा के बीच का रेल रूट दिखाया गया है। ये लहासा है तिब्बत में और ये चीन का जीनिंग है। आया ना मजा? तो इसी के साथ निरंतर वीडियो देखते रहिए और कई रोचक सवालों को ऐसे ही चुटकियों में हल करते रहेंगे। इसी के साथ नमस्कार, जय हिंद।